दोस्तों, ratan lal बोल रहा हूं और आप सुन रहे हैं और देख रहे हैं ambedkarnama. जारी है the bunch of thought गोलवलकर की पुस्तक, उसकी रीडिंग और उसकी व्याख्या। आज हम पांचवें एपिसोड में चलते हैं, चैप्टर नंबर पांच, हमारी राष्ट्रीय आत्मा की पुकार। क्या गोलवलकर के लिए आदर्श हिंदू समाज का अर्थ चतुर्वर्ण व्यवस्था था? क्या गोलवलकर जो मॉडर्निटी है, आधुनिकता है, उसके खिलाफ थे और पुरातन युग में वापसी की बात करते थे, वैसी विचारधारा रखते थे? क्या लिख रहे हैं जरा सुनिए, पूरा वीडियो सुनिए, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिएगा। लिख रहे हैं कि हिंदू राष्ट्र की हमारी कल्पना राजनीतिक एवं आर्थिक अधिकारों की एक गट्ठर मात्र नहीं है, वह तत्वतः सांस्कृतिक है। हमारे प्राचीन एवं उदात्त सांस्कृतिक जीवन मूल्यों से उसके प्राणों की रचना हुई है और हमारी संस्कृति की भावना का उत्कट नव तारुण्य मतलब रेजुविनेशन ही हमारे राष्ट्रीय जीवन की सही दृष्टि हमें प्रदान कर सकता है तथा आज राष्ट्र के सम्मुख खड़ी अनगिनत समस्याओं के समाधान में हमारे सभी प्रयत्नों का सफल दिशा निर्देश भी कर सकता है। किंतु इन दिनों संस्कृति के नव तारुण्य को प्रायः पुनर्जीवनवाद और प्रतिक्रिया, प्रतिक्रियात्मक होने की उपाधि दी जाती है। प्राचीन पूर्वाग्रहों, मूढ़ विश्वासों अथवा समाज विरोधी रीतियों का पुनर्जीवन प्रतिक्रियात्मक कहा जा सकता है, क्योंकि इसका परिणाम समाज का फॉसिलाइजेशन हो सकता है, पाषाणीकरण हो सकता है। किंतु शाश्वत एवं उत्कर्षहारी जीवन मूल्यों का नवतारुण्य कभी प्रतिक्रियात्मक नहीं हो सकता। इससे केवल प्राचीन होने के कारण ही प्रतिक्रियात्मक नाम दे देना बौद्धिक दिवालियापन प्रकट करने के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। अपनी संस्कृति के नवतारुण्य से हमारा आशय उन शाश्वत जीवन आदर्शों को पुनः जीवन में उतारने से है जिन्होंने इन सहस्र वर्षों तक हमारे राष्ट्र जीवन को पोषित किया और अमरता प्रदान की। अब क्या है राष्ट्र जीवन, इसकी व्याख्या आगे करते हैं, आगे सुनाऊंगा। आगे लिख रहे हैं, लोग कभी-कभी कहते हैं कि आप हिंदू संस्कृति की परिभाषा बतलाइए। हाँ, यद्यपि उसकी परिभाषा नहीं कर सकते, पर हम उसे अनुभव कर सकते हैं।
कुछ लोग केवल इसलिए इसे पूर्ण रूप से अस्वीकार कर देते हैं कि वे इसकी परिभाषा नहीं कर सकते। वे कहते हैं, ऐसी वस्तु से क्या लाभ जिसकी परिभाषा ही नहीं कर सकते। किंतु यह तर्क क्या युक्ति संगत है? उदाहरण के लिए चिकित्सा शास्त्र का संपूर्ण पाठ्यक्रम जीवन की रक्षा हेतु ही विकसित हुआ है, लेकिन आधुनिकतम वैज्ञानिक भी यह बताने में असमर्थ हैं कि जीवन क्या है। इसके कारण चिकित्सा शास्त्र की उपयोगिता में कोई बाधा उत्पन्न नहीं हुई। जीवन का बाह्य प्रकटीकरण एवं मानव पर उसका संघात हमें उसकी सत्यता में विश्वास कराने के लिए पर्याप्त है। आगे लिख रहे हैं कि इसी प्रकार हमारी भावनाएं, आदर्श एवं आकांक्षाएं अपनी निजी सत्यता रखती हैं तथा हमारे जीवन में उनका अति महत्वपूर्ण कार्य है। यद्यपि परिभाषा और गणित के नियम सूत्रों द्वारा वे व्यक्त नहीं की जा सकती। वास्तव में ऐसी स्थूल वस्तुओं की की अपेक्षा जो नापी जा सके और जिनकी परिभाषा हो सके, ऐसे सूक्ष्म तत्व ही सच्चे मानव व्यक्तित्व का निर्माण करते हैं। आगे लिख रहे हैं कि हमारी संस्कृति जो परिभाषा के क्षेत्र में नहीं आती, मतलब हिंदू संस्कृति की कोई परिभाषा नहीं, हमारी संस्कृति ने हमारे जीवन के सभी क्षेत्रों पर अमिट छाप छोड़ी है। इस प्रकार की सभी अभिव्यक्तियों में संस्कृति के तत्व को पहचान सकते हैं। और यहाँ पंडित जवाहरलाल नेहरू का एक उदाहरण देते हैं और लिखते हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के जीवन का एक उदाहरण है। वे जीवन के प्रश्नों को भौतिक आधार पर ही देखा करते थे। ईश्वर, धर्म, आत्मा, पुनर्जन्म आदि का उनके लिए कोई अर्थ नहीं था। दुर्भाग्य से उनकी पत्नी, जो चिकित्सा के लिए विदेश ले जाई गई थी, का देहांत हो गया। अपनी रीति के अनुसार उनके शरीर का अग्नि संस्कार किया गया। उस मुट्ठी भर राख का क्या करना चाहिए, यह प्रश्न था। एक अज्ञेयवादी, एग्नोस्टिक, जिसे एग्नोस्टिक अंग्रेजी में बोलते हैं, कहेगा यह राख मात्र है, इसका लाभदायक उपयोग केवल इतना ही है कि खाद के समान खेत में डाल दी जाए। भौतिकवाद के अनुसार उस राख के लिए कोई आदर भाव प्रकट करने का कुछ अर्थ नहीं। इससे अधिक वह कुछ नहीं कह सकता कि तू मिट्टी है और मिट्टी में लौट जा। आगे लिख रहे हैं कि पंडित नेहरू के मस्तिष्क में एक संघर्ष उत्पन्न हो गया। उनके भीतर का अज्ञेयवादी उनसे कहता था, फेंक दो इस राख को और इस विदेशी भूमि में में और लौट चलो।
पर उनके पुरातन हिंदू रक्त की पुकार थी कि अपनी प्यारी पत्नी के अवशेषों का गंगा माता की गोद में समर्पित करो। अंत में पुरातन संस्कारों की विजय हुई। राख अपने देश में लाई गई और प्रयाग में पवित्र गंगा, यमुना तथा अदृश्य सरस्वती के संगम में विसर्जित की गई। बाद में पंडित नेहरू ने स्वयं कहा कि उनकी आधुनिक शिक्षा तथा प्रशिक्षण सभी विद्रोह कर रहे थे, किंतु उन, उनके भीतर की किसी चीज ने, किसी ऐसी चीज ने जिसका स्पष्टीकरण नहीं हो सकता, उन्हें राख को त्रिवेणी संगम में विसर्जित विसर्जित करने के लिए बाध्य किया। चलिए आगे लिख रहे हैं कि प्रथम एवं सर्वाधिक मूलभूत पहलू है उस परम सत्य जो संपूर्ण विश्व में व्याप्त है, चाहे उसे कुछ भी नाम दिया गया हो, कि अनुभूति की आकांक्षा अथवा सरल शब्दों में कहा जाए तो ईश्वर का साक्षात्कार करना। किंतु ईश्वर है कहाँ? हम उसे कैसे जान सकते हैं? उसका स्वरूप कैसा है? उसके रूप गुण क्या हैं जिससे कि हम उनका ध्यान कर सकें, उसको पा सकें? उसका यह वर्णन कि वह निराकार और निर्गुण है, हमारी समस्याओं को सुलझाता नहीं। पूजा के विविध पंथ विकसित हुए। लोग मंदिरों में जाकर सर्वशक्तिमान का प्रतीक मानकर मूर्तियों पर ध्यान केंद्रित करने का प्रयत्न करते हैं, किंतु हम जो कार्य शक्ति से पूर्ण हैं, इन सबसे संतुष्ट नहीं होते। हम एक प्राणधारी ईश्वर चाहते हैं। ऐसे ईश्वर से क्या लाभ जो सुनता सुनता है किंतु उत्तर नहीं देता। जब तक असामान्य उच्च योग्यता संपन्न भक्त न हो, ये चिन्ह न तो रोते हैं, न हंसते हैं और न उसमें कोई प्रतिक्रिया ही दृष्टिगोचर होती है। सर्वसाधारण के लिए तो वे परमात्मा अनुभूति रहित प्रतीक हैं। अतएव हमें एक प्राणधारी ईश्वर चाहिए जो हमें कर्म में व्यस्त रखकर हमारे अंदर विश्वास करने वाली सभी शक्तियों का आह्वान करे। अतएव हमारे पूर्वजों ने कहा, हमारा समाज ही हमारा ईश्वर है, अथवा जनता जनार्दन आदि। मानव जाति के एक महानतम शिक्षक श्री रामकृष्ण परमहंस ने कहा, मनुष्य की सेवा करो। उनके महान शिष्य स्वामी विवेकानंद ने भी अत्यंत बल देकर यही बात कही। किंतु संपूर्ण मानवता के भाव में मनुष्य अत्यंत व्यापक व्यापक कल्पना है और ऐसा होने से हमारे देखने और अनुभव करने के लिए एक ठोस सत्ता के रूप में सरलता से ग्रहण नहीं किया जा सकता।
इसलिए यह देखा जाता है कि जिन्होंने मानवता की सेवा को ग्रहण किया उनमें से अनेकों के जीवन की परिणति जड़ता एवं निष्क्रियता में हुई। इसलिए मानव मन एवं मेघा की सीमाओं को समझते हुए हमारे पूर्वजों ने कहा है, मानवता इत्यादि की बात तो ठीक है, किंतु उस स्तर पर पहुंच पाने से पूर्व उस सर्वशक्तिमान की कल्पना कुछ सीमाओं के साथ ग्रहण करनी चाहिए जिसको साझा अनुभव किया जा सके। उन्होंने कहा कि हिंदू समाज ही वह विराट पुरुष है, सर्वशक्तिमान की स्वयं की अभिव्यक्ति है। यद्यपि वे हिंदू शब्द का प्रयोग नहीं करते, किंतु पुरुष सूक्त में सर्वशक्तिमान के निमांकित वर्णन से यही स्पष्ट है। उसमें कहा गया है, सूर्य व चंद्रमा उनकी आंखें हैं, नक्षत्र और आकाश उनकी नाभि से बने हैं। यहाँ पे अब वो ऋग्वेद को उद्धृत कर रहे हैं और यही मूल बात है, इसको समझना है कि ब्राह्मण उसका मुख, क्षत्रिय भुजाएं, वैश्य उनकी जंघाएं तथा पैर शूद्र हैं। इसका अर्थ है कि समाज जिसमें ये चतुर्विध व्यवस्था व्यवस्था है, अर्थात हिंदू समाज हमारा ईश्वर है। जिसमें चतुर्वर्ण व्यवस्था है वही हिंदू समाज उनका गोलवलकर का ईश्वर है। ये बात है, मूल बात यही है, बाकी बहुत सारी बातें गोलमूल है इसमें। आगे लिख रहे हैं कि जनता में जनार्दन को देखने की यह अति श्रेष्ठ दृष्टि ही हमारी राष्ट्र कल्पना का हृदय है। इसने हमारे चिंतन को परिव्याप्त कर हमारे सांस्कृतिक दाय की विविध अनुपम कल्पनाओं को जन्म दिया है। यह दृष्टि हमें समाज के प्रत्येक व्यक्ति को उस दिव्य पूर्ण के एक अंश के रूप में देखने की प्रेरणा देती है। अतः सभी व्यक्ति समान भाव से पवित्र एवं हमारी सेवा के योग्य हैं। अतएव उनके बीच भेदभाव का कोई भी विचार निंदनीय है। इस प्रकार समाज सेवा की भावना को हमारी संस्कृति में ईश्वर की पूजा का पवित्र रूप दिया गया है। लेकिन इस समाज सेवा में वर्ण व्यवस्था के हिसाब से ही चलेगा। ये यहाँ पे एक तरह से एक साइलेंट इंटरप्रिटेशन है कि जो आइडियल हिंदू समाज है वो है चार वर्ण वाला समाज। आगे लिख रहे हैं कि हमारे चारों ओर सहस्रों मानव हैं जो भूखे एवं निराश्रित हैं, जो जीवन की निम्नतम आवश्यकताओं से भी वंचित हैं और जिनकी कष्ट कथाएं पाषाण के समान हृदय को भी पिघला देती हैं। निश्चय ही वह ईश्वर है जिसने गरीब, निराश्रित एवं पीड़ित का रूप धारण किया है। वह हमें अपनी सेवा के लिए अवसर प्रदान करने इन रूपों में आता है। रामकृष्ण परमहंस ने उन्हें दरिद्र नारायण कहा है।
यदि एक बार सच्ची सेवा भावना हमारे जीवन में प्रवेश कर जाती है, तब हम यह अनुभव करने लगते हैं कि हमारी व्यक्तिगत और पारिवारिक संपत्ति कितनी ही अधिक क्यों न हो, वास्तव में हमारी नहीं है। ये तो समाज की देवता के पूजा के उपकरण मात्र हैं। तब हमारा संपूर्ण जीवन समाज की सेवा के लिए उपहार हो जाएगा। यहाँ उपनिषद को कोट करते हैं। उपनिषद के हिसाब से यह संपूर्ण सृष्टि ईश्वर से व्याप्त है। उसे समर्पण समर्पण करने के पश्चात जो शेष बचे उसी का भोग करो, दूसरे के धन के लिए लालच मत करो। अभी जो देश में इतने बड़े बड़े पूंजीपति हैं, सब खरीद रहे हैं, उनसे ही पूछना चाहिए कि उपनिषद उन पर लागू होता है कि नहीं होता है। बहरहाल आगे लिख रहे हैं, अतएव हम अधिक से अधिक भौतिक संपत्ति का अर्जन करें जिससे समाज रूपी ईश्वर की सेवा श्रेष्ठ रीति से यथासंभव कर सकें। हाँ, भारत भुखमरी के लाइन में बहुत टॉप पे जा रहा है, ज़्यादा दुनिया के कगार में है। इतने सारे लोग यहाँ दुनिया के सबसे धनी व्यक्ति हैं और आरएसएस बैक्ड बीजेपी आठ साल से पावर में भी है, फिर भी भुखमरी क्यों है? इसका जवाब तो गोलवलकर साहब होते तो पूछा जाता। आगे लिख रहे हैं कि उस संपूर्ण संपत्ति में से हमें अपने लिए केवल उतना ही उपभोग में लाना चाहिए जितने के बिना हमारी सेवा की क्षमता में रुकावट आती हो। उससे अधिक पर अधिकार जताना या अपने उपयोग में लाना निश्चय ही समाज की चोरी का कार्य है। यहाँ श्रीमद् भगवत गीता को कोट करते हैं कि नारद कहते हैं उसमें, नारद, कि शरीर की स्थिति के लिए जितना आवश्यक है उतने पर ही मनुष्य का अधिकार है। जो अधिक ग्रहण करता है वह चोर और दंडनीय है। इस प्रकार हम समाज की संपत्ति के संरक्षक हैं, ट्रस्टी मात्र हैं। हम उस रीति से समाज सेवा तभी कर सकते हैं जब सच्चे रूप में उसकी धरोहर के संरक्षक हो जाते हैं। सेवा का यह शुद्ध भाव उदय हो जाने पर अहं अथवा आत्म प्रशंसा के लिए कोई स्थान नहीं रह जाता। आज हम सभी जगह अधिकारों के लिए कोलाहल सुनते हैं। अधिकार कह रहे हैं, अधिकार नहीं, कर्तव्य की बात कीजिए, राष्ट्र हित में खाली कर्तव्य कीजिए, अधिकार नहीं। आज हम सभी जगह अधिकारों के लिए मचा हुआ कोलाहल सुनते हैं। हमारा सभी राजनीतिक दल भी समान अधिकारों की बात बोलते हुए लोगों में अहं भाव जागृत कर रहे हैं। कहीं भी कर्तव्य और निस्वार्थ भाव की सेवा पर बल नहीं दिया जाता। स्वकेंद्रित अधिकार, ज्ञान के वायुमंडल में सहयोग की भावना जो समाज की आत्मा होती है उसमें जीवित नहीं रह सकती। इसी कारण आज हम अपने राष्ट्र जीवन में विविध घटकों के बीच संघर्ष देख रहे हैं, चाहे वे अध्यापक हों या छात्र, श्रमिक हों या उद्योगपति।
अपने सांस्कृतिक दृष्टि को आत्मसात करने से ही हमारे राष्ट्र जीवन में सहयोग की सच्ची भावना एवं कर्तव्य की चेतना पुनर्जीवित हो सकती है। आगे लिख रहे हैं कि हमारी संस्कृति हिमालय के समान उन्नत दृष्टि का एक और शिखर है, जिस पर पहुंचने की महत्वाकांक्षा संसार में अभी तक अन्य किसी ने नहीं की है। उस भाव की अभिव्यक्ति एक वाक्य द्वारा की गई है, अर्थात सत्य एक है, ऋषि उसका विविध प्रकार से बखान करते हैं। इस सुंदर भाव को व्यक्त करने के लिए अंग्रेजी में कोई शब्द नहीं है। इस भाव को व्यक्त करने के लिए सहिष्णुता शब्द को प्रायः प्रयोग में लाया जाता है। यह बहुत हल्का है, यह तो सहन करने मात्र का, का भाव व्यक्त करने के लिए एक शब्द है। इसमें अहम का भाव है, जिसमें दूसरे के दृष्टिकोण को मात्र सहन करना है, किंतु इनके लिए कोई प्रेम अथवा सम्मान नहीं दिखता। परंतु हमारी शिक्षा अन्य विश्वासों एवं दृष्टिकोणों को इस रूप में सम्मान करने तथा स्वीकार करने की रही है कि वे सब एक ही सत्य तक पहुंचने के अनेक मार्ग हैं। यहाँ एक उदाहरण दे रहे हैं। उदाहरण यह है कि यह एक पहाड़ी के उन विविध वर्णनों के समान है, वर्णनों के समान है जो विभिन्न भिन्न मार्गों से उसकी चोटी पर पहुंचने वाले व्यक्तियों ने किए हैं। एक मनुष्य कहता है कि वह एक भीषण चट्टान है, दूसरा कहता है कि यह चट्टान नहीं बिल्कुल जंगल है, तीसरा कहता है कि यह तो झाड़ियों से भरा भरी हुई है, आदि आदि। उनमें प्रत्येक सही होते हुए भी अपूर्ण है। इस प्रकार के कुल अपूर्ण वर्णों से हमें उस पहाड़ी का निशेष एवं निर्दोष निरूपण प्राप्त होता है। एक बटे दो या एक बटे तीन अपूर्णांक है, किंतु इस प्रकार के अपूर्णांकों को जोड़ देने से पूर्णांक प्राप्त करना संभव हो सकता है। ठीक इसी प्रकार जो व्यक्ति अपूर्ण है, परस्पर समष्टिगत रूप में उपस्थित होकर एक सर्वांगपूर्ण समाज का निर्माण कर सकते हैं। आगे लिख रहे हैं कि अपनी संस्कृति के इन उदास उदात्त वैशिष्ट्यों वैशिष्ट्यों को पुनर्जीवन से ही हमारे समाज का सर्वसाधारण व्यक्ति राष्ट्र जीवन की दृष्टि से स्फूर्त होगा तथा आज के वैयक्तिक एवं पारिवारिक एवं अन्य संकीर्ण विचारों के आवेष्टन से बाहर आकर चारित्र, सेवा एवं बलिदान की भावना से उन्नत होगा। ऐसा कोई भी राष्ट्र उन्नत नहीं हो सकता जिसका औसत व्यक्ति बौना हो और केवल कुछ ही असामान्य व्यक्तित्व के हों। असामान्य गुणों से संपन्न होना बहुत थोड़े लोगों का सौभाग्य होता है। हम इस प्रकार की आत्माओं के प्रति नमन करते हैं, पर हम सामान्य जन स्वयं से प्रश्न करते हैं कि हमारे स्वयं का का।
इस प्रकार के अपवाद स्वरूप जीवन में हमें साहस दे सकते हैं, किंतु कभी-कभी वे हमें इस प्रकार से खिन्न कर देते हैं कि हम सब जिस भूमि पर हैं उससे इतनी भव्य ऊंचाई तक उठने में हम असमर्थ हैं। आगे जरा प्राचीन इतिहास पे भी चर्चा कर रहे हैं, कह रहे हैं कि विविध इतिहास, विदेशी इतिहासकार तथा उस समय के यात्रियों के तुलनात्मक अध्ययन हमें बताते हैं कि एक समय देश का जनसाधारण अन्य देशों के सामान्य जन से जन से अतुल्य श्रेष्ठ था, क्योंकि हमारे नेताओं ने समाज के प्रत्येक स्तर में सांस्कृतिक संस्कारों को निवृष्ट करने के लिए लगातार अथक प्रयत्न किए थे। इसलिए हमारे समाज के प्रत्येक वर्ग से विद्वान और ज्ञानियों से लेकर कृषक, कोरी, मोची, डोम तथा इसी प्रकार के अन्य लोगों तक से संत, महात्मा और शूरवीर मिलते हैं, जिनके विचारों एवं कृतियों ने ऊपरी व्यवधानों को पार करते हुए लोगों को प्रेरणा दी। आज इस सही सांस्कृतिक दृष्टिकोण के पूर्व अभाव के कारण हमारे लोग अनंत समस्याओं की आपदा में फंसे हैं। ये सभी समस्याएं जनसाधारण स्तर निम्न होने के कारण ही उत्पन्न हुई है। हम प्रायः सुनते हैं कि एक बहुत बड़ी जागृति आई है और हमारे लोगों में राजनीतिक चेतना बढ़ रही है। जागृति ज्ञान है तथा ज्ञान वह योग्यता है जिससे विविधता में एकता की अनुभूति होती है, कला के स्थान पर सामंजस्य की प्राप्ति होती है और स्वार्थ के स्थान पर समाज की आराधना होती है। अतः एकता के लिए प्रेरणा उत्पन्न करते हुए विघटन की प्रवृत्तियों का लोप हो जाना चाहिए। इसके विपरीत यदि हम अपने लोगों की एकता के लिए कार्य नहीं करते, किंतु विविध समस्याओं को अधिकाधिक अधिकाधिक पक्षोप पक्ष उत्पन्न करने के लिए उपयोग में लाते हैं, तो हम अज्ञान से ज्ञान की ओर प्रगति नहीं करते, वरन अज्ञान की गहराई में और भी डूबे रहते हैं। आगे लिख रहे हैं कि हमारी वर्तमान काल की अधिकतर क्रियाओं के प्रेरक उद्देश्यों पर अगर दृष्टिपात करें तो हमें विश्वास दिला देगा कि वह सच्ची जागृति अर्थात ज्ञान से उत्पन्न नहीं हुई है, वरन उसकी उत्पत्ति अंधकार एवं अज्ञान से हुई है। जब हम अपने उदात्त सांस्कृतिक मूल्यों की बात करते हैं तो आधुनिक पाश्चात्य सभ्यता में पले लोग सोचते हैं यह कोई रहस्यमयी चीज है, कुछ पारलौकिक पारलौकिक वस्तु है।
यह केवल हमारे मानसिक दास्य की वर्तमान गहराई को प्रकट करता है, जिसने हमें उन सिद्धांतों को समझने के सामर्थ्य से वंचित कर दिया है जो कभी हमारे राष्ट्र जीवन के गौरव थे। अब इनके लिए आदर्श क्या है देखिए, और कैसे आलोचना कर रहे हैं आधुनिकता, मॉडर्निटी की। लिख रहे हैं कि आज हम नाच, गान, चलचित्र तथा नाटकों को संस्कृति मानने लगे हैं। इस प्रकार के सांस्कृतिक कार्य, कार्यक्रम अपने देश में सभी जगह चलते हुए दिखते हैं। निसंदेह हल्के मनोरंजन का दूसरा नाम संस्कृति हो गया है। यह इतनी हास्यास्पद एवं अपमानकारक सीमा तक पहुंच गया है कि नैतिक दुष्चरित्रता के कीचड़ में फंसे हुए चलचित्र के कुख्यात नट नटी हमारे सांस्कृतिक प्रतिनिधि प्रतिनिधिमंडलों में सम्मिलित किए जाते हैं। जिस देश में राम और सीता जैसे आदर्श चरित हुए, जिसने पूर्व काल में श्रेष्ठतम दार्शनिक एवं ऋषियों को तथा वर्तमान काल में विश्व में सहज सम्मान तथा प्रेमादर प्राप्त करने वाले विवेकानंद और राम तीर्थ जैसे व्यक्तियों को अपनी सांस्कृतिक प्रतिनिधि के नाते भेजा है। हम यह भी देखते हैं कि हमारे प्रमुख सांस्कृतिक पुरुष कोट अनकोट मिस इंडिया की सौंदर्य प्रतियोगिताओं में निर्णायकों के रूप में भाग लेते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि हमारी संस्कृति के संबंध में उनकी जो कल्पना है, इसमें हमारे नारित्व के आदर्श सीता, सावित्री, पद्मिनी अथवा निवेदिता का कोई स्थान नहीं है। आगे लिख रहे हैं कि वर्तमान काल के इन विपर्यासों से हमें अपने को दूर रखना होगा और अपनी संस्कृति के शाश्वत एवं जीवनदायी तत्व को आत्मसात करना होगा। स्पष्टतया यह सांस्कृतिक संस्कार देने का कार्य है, जिसे बिना किसी डिमडिम अथवा प्रचार के दृढ़तापूर्वक वर्षानुवर्ष शांति से चलाना चाहिए। किंतु आज अपनी संस्कृति के सही दृष्टिकोण के अभाव में इस शांति को भ्रमवश गुप्तता, सिक्रेसी मान लिया जाता है। हमारी संस्कृति प्रदर्शन का समर्थन नहीं करती। यहाँ एग्जाम्पल दे रहे हैं, लिखते हैं कि उदाहरणार्थ हिंदू पति पत्नी अपने प्रेम का प्रदर्शन सबके सामने नहीं करते। हिंदू पत्नी आंसू, आलिंगन अथवा चित्कार से अपने प्रेम को व्यक्त नहीं करती। इसके विपरीत पाश्चात्य लोग अपने प्रेम को नाटकीय आलिंगनों, चुंबनों से प्रकट करते हैं। यह नितांत बाह्य प्रदर्शन है, क्योंकि दूसरे ही दिन उनके संबंध विच्छेद होने की संभावना रहती है। तो क्या यहाँ भारत में संबंध विच्छेद नहीं होता है? जो अरेंज मैरिज होता है, जाति में होता है, उनका भी तो होता है। ये तो सोचने की बात है। बहरहाल आगे लिख रहे हैं कि हमारे यहाँ लोग प्रदर्शन नहीं करेंगे, वरन अपने मुखमंडल पर प्रेम की एक आभा प्रकट होती है और वह प्रेम सदैव अखंडित बना रहता है। हमारी संस्कृति ने सदैव यह शिक्षा दी है, यह संयत प्रदर्शनों की अपेक्षा संवेगों का संयमन अधिक शक्तिशाली और मोहक होता है। यदि प्रेम को व्यक्त करने का हमारा ढंग श्रेष्ठ माना जाता है तो कार्य का शांत ढंग भी इतना ही श्रेष्ठ है। कंक्लूडिंग पोर्शन में आ रहे हैं, लिख रहे हैं, हमारी संस्कृति के इन प्राचीन एवं जीवनदायी लक्ष्यों को पुनः तारुण्य प्रदान करने के कार्य की अविलंब आवश्यकता और सर्वोपरि महत्ता हमारे राष्ट्र के वर्तमान संदर्भ में ही नहीं वरन अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में ही है, में भी है। हमारी सांस्कृतिक दृष्टि जो मनुष्य मनुष्य के बीच प्रेम एवं सामंजस्य के लिए सच्चा आधार प्रदान करती है और जीवन के संपूर्ण दर्शन को मूर्त करती है, आज के इस युद्ध से ध्वस्त हुए विश्व के सामने प्रभावी ढंग से रहने रखने की आवश्यकता है। यदि महान जागतिक लक्ष्य में हमें सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें प्रथम अपना उदाहरण प्रस्तुत करना होगा। हमें विदेशी विचारों की मानसिक श्रृंखलाओं और आधुनिक जीवन में विदेशी व्यवहार तथा अस्थिर फैशनों से अपने आप को मुक्त रखना होगा। परानुकरण मतलब दूसरे का की नकल से बढ़कर राष्ट्र की अन्य कोई अवमानना नहीं हो सकती। हम स्मरण रखें कि अंधानुकरण माने प्रगति नहीं, वह तो आत्मिक पराधीनता की ओर ले जाता है। फिर भी हमें विश्वास है कि वर्तमान विपर्यास एवं मिथ्या कल्पनाएं केवल क्षणिक दृश्य हैं। हमारी संस्कृति की जड़ें अमरता के स्रोतों में अत्यंत दृढ़ता दृढ़ता से गहराई तक जमी हुई है, जो सरलता से सूख नहीं सकती। वे अपने प्राचीन ओज एवं जीवन शक्ति को निश्चय के साथ प्रकट करें, करेंगी ही और विगत कुछ शताब्दियों में वृद्धिगत परोपजीवी वृत्ति का प्रत्याग परित्याग करते हुए अपनी संपूर्ण पुरातन शुद्धता एवं भव्यता के साथ एक बार पुनः अंकुरित होगी। ये आप Vichar Navneet का पेज नंबर पैंतीस से लेकर और तिरतालीस, थर्टी फाइव टू फोर्टी थ्री आप देख सकते हैं। और अब सोचिए कि इतना मानव मानव प्रेम की बात हो रही है कि यहाँ महिलाओं पे कितने अत्याचार हो रहे हैं, बलात्कार हो रहे हैं, दलितों पे हिंसा हो रही है, मुस्लिमों पे हिंसा हो रही है, भुखमरी की संख्या बढ़ती जा रही है। क्या गोलवलकर के दर्शन में इसका कोई निदान है? आज आठ साल से बीजेपी शासनकाल में है और इस शासनकाल में अमीरों की संख्या बढ़ी है, कुछ लोगों के हाथ में करोड़ अरबों की संपत्ति हो गई है और हजारों लाखों करोड़ों लोग जो है भुखमरी के शिकार हैं। क्या इस दर्शन से वो वो मुक्ति मिल सकती है? दोस्तों, आप सुन रहे थे ambedkarnama. पूरा वीडियो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करते रहिए। जल्दी आपसे मिलता हूं अगले एपिसोड में। शुक्रिया। jay bhim.